Hello everyone, I am audible to you? Yes, hello everyone. आज हम लोग Reverse Syllogism स्टार्ट करते हैं क्लास। जैसे कि मैंने आप लोगों को पढ़ाया था सिलोलिज्म, है ना। सिलोलिज्म में पूरा मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट आपको बता दिया है। अब सिलोलिज्म के बाद बेटा एक कंसेप्ट आता है जिसको बोलते हैं हम Reverse Syllogism, Reverse Syllogism, ठीक है। ये हमको कहाँ पे देखने मिलेगा सर, ये कहाँ ज्यादा पूछता है? ये पूछेगा आपको बैंक में, ये पूछेगा आपको एसएससी में, ये पूछेगा आपको यूपीएससी, एमपीएससी, मतलब वनडे एग्जाम में पूछेगा बेटा। कहाँ पूछेगा आपको? वनडे एग्जाम में। जितने भी हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वहां पे अगर ये प्रीलिम में पूछता है, जैसे कुछ एग्जाम में ये प्रीलिम में भी पूछता है और मोस्टली एग्जाम में ये मेंस में पूछता है, मोस्टली एग्जाम में ये मेंस में पूछता है। जैसे कि बैंक हो गया, जैसे कि एसएससी हो गया, इन एग्जाम में ये मेंस में पूछता है, ठीक है। तो चलिए अब हम Reverse Syllogism पढ़ेंगे बेटा। अच्छा चलो मुझे एक बात बताओ अभी, हाँ अब देखो, अच्छा I am audible to you, मेरी आवाज आ रही है सभी को? ओके चलिए, यस। अब मुझे एक बात बताओ, अ, जैसे कि मैंने बोला, जैसे कि मैं आपको इस पे क्वेश्चन दिखाता हूँ सर, Reverse Syllogism पे क्वेश्चन आते कैसे हैं? देखो क्वेश्चन देखो पहले कि जैसे कि हम अभी तक क्या पढ़ रहे थे, हम पहले हम क्या देखते थे कि पहले सर जब ये सिलॉक्स आपने हमको पढ़ाया था तो पहले आप मुझे हमको स्टेटमेंट बताते थे। पहले क्या बताते थे हम लोग? स्टेटमेंट बताते थे आप लोगों को, ठीक है, स्टेटमेंट देते थे और स्टेटमेंट दिया, जैसे कि ये एक स्टेटमेंट है और ये दो स्टेटमेंट है, ठीक है, दो स्टेटमेंट देता था, उससे आप क्या निकालते थे, नेक्स्ट स्टेप में डायग्राम निकालते थे। नेक्स्ट स्टेप में आप लोग डायग्राम निकाला करते थे, जो भी आप निकालना है आपको डायग्राम। और उसके बाद में क्या रहता था, उसके बाद में आपका कंक्लूजन रहता था। अरे हाँ या ना, पहले स्टेटमेंट और फिर कंक्लूजन रहा करता था। तो फिर कंक्लूजन में आपको देखना पड़ता था कि पहला ट्रू है, सेकंड गलत है, थर्ड ट्रू है या फोर्थ गलत है, ऐसा करके आपको चेक करना पड़ता था, ठीक है। अब ये Reverse Syllogism में क्या रहेगा, अब समझो बेटा, जब ये Reverse Syllogism है, अब ये Reverse Syllogism में क्या रहेगा, अब अब तक सिलॉक्स में क्या रहता था, पहले स्टेटमेंट रहता था फिर जाके कंक्लूजन रहता था। अब पहले कंक्लूजन दिया रहेगा, अब क्या दिया रहेगा, पहले आपको, आपको पहले कंक्लूजन दिया रहेगा। मेरी बात समझ पा रहे हो? पहले आपको कंक्लूजन देगा और उसके बाद ये कंक्लूजन देने के बाद फिर आपको स्टेटमेंट नीचे दिया रहेगा, मतलब आपको पहले क्या देगा, वो कंक्लूजन देगा। कंक्लूजन में यहाँ पे दो तीन कंक्लूजन दे देगा और बोलेगा कि नीचे दिया कौन सा स्टेटमेंट जो दिया है वो फॉलो करता है इस कंक्लूजन को। नीचे दिया गया जो स्टेटमेंट है वो कौन से, मतलब option number A, option number B, option number C, ऐसे स्टेटमेंट दे देगा। स्टेटमेंट में दो तीन आपको स्टेटमेंट लिखे रहेंगे, ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर बी में दो तीन स्टेटमेंट लिखे रहेंगे, ऑप्शन नंबर सी में दो तीन स्टेटमेंट लिखे रहेंगे। तो बोलेगा कि नीचे दिए गए कौन सा स्टेटमेंट से ये कंक्लूजन फॉलो करता है, मतलब जो हमने कंक्लूजन पूछा है वो नीचे दिए कौन से स्टेटमेंट से फॉलो करेगा करके। मेरी बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे क्या करना है, आपको रिवर्स खेलना है। मतलब सर पहले आपने पढ़ाया हमको, पहले स्टेटमेंट दिया रहता था और उसके बाद कंक्लूजन दिया रहता था, परंतु रिवर्स सिलॉक्स में क्या होता है, पहले कंक्लूजन दिया रहता है और ये जो कंक्लूजन आपको देगा ये कौन से स्टेटमेंट से, मतलब कौन से स्टेटमेंट का डायग्राम बना के ये कंक्लूजन फॉलो होगा, ये आपको निकालना रहता है। तो कौन सा स्टेटमेंट आएगा, बराबर, कौन सा स्टेटमेंट से ये कंक्लूजन फॉलो होगा, ये आपको बताना है। मेरी बात समझ पा रहे हो आप लोग? चलिए, हाँ अभी देखो, जस्ट सेकेंड क्लास, ये जरा मैं आवाज चेक कर ले रहा हूँ। हम्म, ठीक है, हम्म, ओके, यस, चलिए आवाज भी प्रॉपर है। अब मुझे, मैंने आपको ये कंसेप्ट बता दिया कि सर इसमें ऐसा हम लोगों को करना है कि जो कंक्लूजन दिया होगा वो कंक्लूजन कौन से स्टेटमेंट से, मतलब कौन से स्टेटमेंट का डायग्राम निकालोगे आप, कौन से स्टेटमेंट का डायग्राम निकाल के ये कंक्लूजन फॉलो होगा, ये आपको बताना है। कंसेप्ट समझ गए रिवर्स सिलॉक्स का? देखो ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, इसमें क्या चीज है, सिर्फ आपको ये समझना है कि पहले हम स्टेटमेंट हमको दिया रहता था, उसके ऊपर से हम कंक्लूजन निकालते थे कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। अब क्या होता है हमको, अब हमको रिवर्स सिलॉक्स में क्या दिया रहेगा, अब हमको रिवर्स सिलॉक्स में पहले ही कंक्लूजन दे दिया रहता है, वो कंक्लूजन, वो कंक्लूजन कौन से स्टेटमेंट को, अगर आप कौन से स्टेटमेंट का डायग्राम बना के उसको फॉलो करने पे ये कौन सा, मतलब उस कौन से स्टेटमेंट से ये कंक्लूजन फॉलो होता है, ये देखना है आपको। समझ में आया? यहाँ पे रिवर्स करना है, ठीक है, उल्टा करना है। चलिए अब बेटा मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। देखो क्वेश्चन, चलिए जैसे देखो ये पहला क्वेश्चन देख पा रहे होंगे आप लोग। हाँ अब मुझे बताओ सर, देखो यहाँ पे क्या दिया है पहले, सर यहाँ पे तो पहले कंक्लूजन दिया है और फिर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में स्टेटमेंट दिया है, ऑप्शन नंबर बी में स्टेटमेंट दिया, ऑप्शन नंबर सी में स्टेटमेंट दिया, ऑप्शन नंबर डी में स्टेटमेंट दिया। तो ये जो option number A B C D E, ये जो स्टेटमेंट है, ये कौन सा स्टेटमेंट, मतलब यहाँ पे देखो स्टेटमेंट में कितने आपको स्टेटमेंट दिए, चार चार स्टेटमेंट दे रहा है ये। तो कौन सा स्टेटमेंट का आप डायग्राम बनाएंगे और या कौन सा स्टेटमेंट से ये कंक्लूजन फॉलो होगा, ये आपको बताना है। और और देखो यहाँ पे समझो क्या देखना है आपको, ये जो भी आप स्टेटमेंट से डायग्राम बना रहे हो, जैसे आपने ऑप्शन नंबर ए उठाया, मतलब ऑप्शन नंबर ए का स्टेटमेंट उठाया, तो ऑप्शन नंबर अगर ए का स्टेटमेंट उठाते हो तो ये चारों के चारों कंक्लूजन ट्रू होने चाहिए। ये भी ट्रू होना चाहिए, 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 मतलब ये सारे के सारे ऑल आर ट्रू होना चाहिए, ऑल आर ट्रू होना चाहिए। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या आप लोग? ऑल आर ट्रू होना चाहिए तभी ये सही होगा। मेरी बात समझ पाए मैं क्या बोल रहा हूँ? ये चारों के चारों ट्रू होना मतलब जो भी आप स्टेटमेंट उठाएँगे तो उस स्टेटमेंट से ये चारों के चारों फॉलो होना चाहिए, तभी ये सही हो सकता है, मतलब स्टेटमेंट सही हो सकता है। अगर आपने ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए का स्टेटमेंट उठाया और ये पहला सही हुआ, दूसरा सही हुआ, तीसरा कंक्लूजन सही हुआ और चौथा गलत हो गया, इसका मतलब आपका स्टेटमेंट ए जो है ये इनसफिशिएंट है आंसर देने के लिए, ठीक है। फिर आप स्टेटमेंट बी को चेक करेंगे कि ये जो बी के चार स्टेटमेंट है इसका जब आप इससे आ, ये कंक्लूजन को फॉलो कराने की कोशिश करेंगे तो चारों कंक्लूजन फॉलो होना चाहिए। अगर चारों कंक्लूजन फॉलो होते हैं, इसी का मतलब है कि statement number B is a successful, मतलब जो बी है उससे आपका आंसर आ रहा है और यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मेरी बात समझ पा रहे हो? मतलब जिस स्टेटमेंट का यूज करके आपके चारों के चारों कंक्लूजन अगर ट्रू होंगे वही स्टेटमेंट आपको आंसर बनेगा। समझ पा रहे हो आप लोग? मतलब जिस स्टेटमेंट का यूज करके ये चारों के चारों कंक्लूजन फॉलो होंगे वही स्टेटमेंट आपका आंसर बनेगा, समझे? तो यहाँ में से वही तो ऑप्शन चुनना है कि कौन सा स्टेटमेंट आपका आंसर बनेगा। तो आपको पहला ऑप्शन नंबर ए के चार स्टेटमेंट, इसको आपका डायग्राम निकाल के देखना पड़ेगा और उससे ये चारों कंक्लूजन फॉलो होते हैं कि नहीं ये देखना पड़ेगा। तो इसके इसके लिए बेटा पहले मैं बेसिक मेथड बताता हूँ और बेसिक के बाद में मैं आपको शॉर्टकट बताता हूँ। बेसिक के बाद में मैं आपको शॉर्टकट बताता हूँ, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे बेस, बेसिक मेथड से। अब सर ये बेसिक मेथड, पहले बेसिक मेथड देख लो फिर मैं शॉर्टकट, क्योंकि मैंने आपको जब सिलॉक्स पढ़ाया है तो वहां पे शॉर्टकट भी बताया कि जैसे अगर सम ए आर बी का डायग्राम है तो कितने कंक्लूजन ट्रू होते हैं और कितने कंक्लूजन फॉल्स होते हैं। ये आपको शॉर्टकट से मैंने बताया कि सम ए आर बी के डायग्राम में सम ए आर बी और some B R A, some A R B और सम बी आर ए इतने ही ट्रू होते, इतने ही क्या होते बेटा, ट्रू होते हैं, और बाकी सब क्या होते हैं, फॉल्स हो जाते हैं। मेरी बात समझ पा रहे हो आप लोग? तो हाँ, अब आ जाइए कि सर चलिए अब देखते हैं हम लोग कि कौन सा, पहले तो बेसिक से देख लेते हैं बेटा, ठीक है, ताकि आपको पहले बेसिक तो समझ में आ जाए। हाँ अभी चलो, अब मुझे बताओ कि सर कौन सा स्टेटमेंट आप लेंगे जिससे कि चारों के चारों आपके कंक्लूजन ट्रू हो जाए। तो चलते हैं पहले स्टेटमेंट की तरफ, चलते हैं हम लोग पहले स्टेटमेंट की तरफ, ठीक है। देखिए यहाँ पहला स्टेटमेंट अगर उठाते हैं तो यहाँ चार स्टेटमेंट है, ये हो गया, ये, ये और ये। अब मुझे बताओ अब इसका आपको डायग्राम निकालना पड़ेगा। सबसे पहले मैं डायग्राम निकाल के बताता हूँ। पहले पहले बेटा बेसिक से समझो, हाँ, फिर मैं शॉर्टकट बताता हूँ ना आपको। आप इसका टेंशन मत लो कि सर इसका टाइम तो ज्यादा लगेगा क्योंकि चारों के पांचों के पांचों स्टेटमेंट चेक करने पड़ेंगे, फिर उसमें से भी आपको बताने की कौन सा आंसर होगा करके, तो इसमें तो टाइम तो ज्यादा लग सकता है। तो पहले आप बेसिक समझ लो, उसका जब आपको समझ जाएगा तब मैं आपको शॉर्टकट मतलब टाइम कम कैसे होगा, टाइम कैसे कम लगेगा इससे बता दूंगा आपको, ठीक है। टाइम कैसे कम हो जाएगा ये बता दूंगा, फिर टाइम कैसे कम लगना चाहिए ये बताऊंगा फिर, ठीक है। पर पहले बेसिक तो समझो। चलो अब बनाता हूं मैं सम बॉटल आर जार का डायग्राम। तो सर अगर सम बॉटल आर जार का आप डायग्राम बना रहे हो, जैसे कि देखो some bottle are jar, yes, some bottle are jar, ये बनाया आपने जार का डायग्राम। और some jar are container, some jar are container, ये बनाया आपने container. Some container are lid, ये जो कंटेनर है ये चले गया लीड में, और सम लीड आर कैप, ये चले गया कैप में। ये ऐसी डायग्राम बनी सर। मतलब यहाँ तो सम, ये देखो डायग्राम, जैसी आपने डायग्राम देखा ये तो पूरे के पूरे सम के डायग्राम है सर, ये तो पूरे के पूरे सम के डायग्राम है सर। और आप जो कंक्लूजन पूछ रहे हो वहां पे सारे के सारे डेफिनेट कंक्लूजन है। कैसे कंक्लूजन है बेटा? यहाँ पे सारे के सारे डेफिनेट कंक्लूजन है। एक में भी पॉसिबिलिटी वर्ड दिख रहा है क्या आपको? एक में भी पॉसिबिलिटी वर्ड दिखता है? नहीं। इसी का मतलब है कि अगर डायग्राम सम का है, देखो अब सुनो, अब शॉर्टकट ही सुनना चाहते हो तो सुनो आप, डायग्राम अगर सम का है, डायग्राम अगर सम का है तो डेफिनेट में, तो डेफिनेट कंक्लूजन में हमेशा सिर्फ सम ही ट्रू हो सकता है। डेफिनेट कंक्लूजन में हमेशा ऑलवेज, हमेशा सिर्फ, हमेशा सिर्फ सम वाले ही कंक्लूजन ट्रू हो सकते हैं, सम वाले कंक्लूजन ही ट्रू हो सकते हैं, सम वाले कंक्लूजन ही ट्रू हो सकते हैं, कंक्लूजन ही ट्रू हो सकते हैं, ट्रू हो सकते हैं। समझ पा रहे हो क्या मैंने क्या बोल दिया? हो सकते हैं। मतलब सर अगर डायग्राम अगर सम का बन रहा है, देखो यहाँ पे सारे के सारे some some bottle are jar, some jar are container, उसके बाद सम कंटेनर आर लीड और some lid are cap, some lid are cap. मतलब सर अगर सारा का सारा जो डायग्राम है यही सर अगर पूरे के पूरे सम के है, इसका मतलब यहाँ पे एक भी ऑल का कंक्लूजन ट्रू नहीं हो सकता। मेरी बात समझ रहे हो? एक भी ऑल का कंक्लूजन, एक भी जो ऑल का कंक्लूजन है ये डेफिनेट में ट्रू नहीं हो सकता। मतलब ये क्या हो जाएगा, डेफिनेट में फॉल्स हो जाएगा। तो मुझे बताओ क्या कंक्लूजन में एक भी ऑल का कंक्लूजन पूछा है क्या? हाँ सर, पहले ही तो कंक्लूजन पूछा है ऑल का, ऑल बॉटल आर लीड। तो sir all bottle are lid, तो ये तो पहले ही गलत हो जाएगा। तो जब पहले ही गलत हो गया इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए ही गलत हो गया। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या हुआ? इसलिए मैं बेटा पहले शॉर्टकट नहीं बता, पहले मैं बेसिक से समझा रहा हूँ, तो इसको मैं पहले बेसिक से करके और पहले बेसिक से करके दिखाऊंगा। क्यों? क्योंकि हर किसी को समझना चाहिए, फिर तो मैं शॉर्टकट बताऊंगा ना तुम लोगों को, ठीक है। देखो इधर, तो सर अब some bottle are jar, some bottle, ये देखो यहाँ पे बॉटल है और यहाँ पे जार है, ये जार है, तो sir some bottle are jar, पर यहाँ तो पूछा ऊपर में ऑल बॉटल आर लीड है, सारे की सारी बॉटल बोलता है किसके अंदर है, लीड के अंदर है। तो सर ये लीड का सर्कल अलग है और ये बॉटल का सर्कल अलग। अगर ये बॉटल का सर्कल, अगर ये बॉटल का सर्कल ऐसा लीड में सम पार्ट टच हुआ रहता, मतलब ये लीड का सम पार्ट ये है, ये बॉटल का सम पार्ट ये है, तो लीड और बॉटल का पार्ट अगर ऐसा टच हुआ रहता सम में, तो हमने बोला रहता कि सॉरी, हमने बोला रहता कि कम से कम ये बॉटल जो है पूरा का पूरा, ये जो बॉटल है आपका, ये जो बॉटल है, ये बॉटल सारा का सारा बॉटल किसके अंदर आना था, लीड के अंदर आना था। तो ऐसा आपको डायग्राम दिखना था। मेरी बात समझ पा रहे? जो ये कंक्लूजन पूछ रहा है इसका डायग्राम ऐसा निकलता है, ऑल बॉटल आर लीड. अब मुझे बताओ सारे की सारी बॉटल लीड के अंदर दिखती है कि आपको नहीं दिखती? इसी का मतलब है कि ये पहला तो गलत हो गया। चलो समझ में आया, उम्मीद करता हूँ क्लास आपको समझ में आया होगा कि सर ये जो पहला कंक्लूजन है ये गलत हो गया। तो अगर एक भी कंक्लूजन गलत, अगर आपने ऑप्शन नंबर, अगर आपने ये स्टेटमेंट ऑप्शन नंबर ए से अगर उठा रहे हो, तो ये जो चारों कंक्लूज, जो चारों स्टेटमेंट से, ये जो ऑप्शन नंबर ए है ना, इसके जो भी आपके चार स्टेटमेंट दिए, इससे जो डायग्राम बन रहा है उससे ये चारों के चारों कंक्लूजन फॉलो होने थे। अगर एक भी गलत हो गया तो समझ जाओ ये ऑप्शन नंबर ए ही गलत हो गया। मेरी बात समझ में आ गई? तो पहले ही गलत हो गया सर, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए ही गलत हो गया। उम्मीद करता हूँ क्लास यहाँ पे आपको यहाँ तक हंड्रेड परसेंट समझा होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं सामने हम लोग। अब, अब मैं आऊंगा ऑप्शन नंबर बी पे। चलिए ऑप्शन नंबर बी का यूज करते हैं हम लोग। देखिए ऑप्शन नंबर बी का यूज करते हैं, ठीक है। हाँ मतलब सर ये तो गलत हो गया ए, क्योंकि ये पहला गलत हो गया था इसीलिए, ठीक है। हाँ अभी आ जाओ सामने। अब मुझे एक बात बताओ, अब मुझे एक बात बताओ कि ये जो ऑप्शन नंबर बी है, चलो इसका डायग्राम निकालो। ऑल बॉटल आर जार, सारे की सारी बॉटल देखो कहाँ पे है, जार पे है। सारे की सारी जो बॉटल है वो किसके अंदर है बेटा, जार के अंदर है। उसके बाद some jar are container, some jar are container, some jar are container. हाँ उसके बाद ऑल कंटेनर आर लीड, सारे के सारे जो कंटेनर है वो किसके अंदर है, लीड के अंदर है। सारे के सारे जो कंटेनर है वो लीड के अंदर है, ऑल कंटेनर लीड। उसके बाद all lid are cap, all lid are cap, सारे के सारे ये जो लीड है ये किसके अंदर है बेटा, कैप के अंदर है। सारे के सारे जो लीड है वो किसके अंदर है, कैप के अंदर है, ठीक है। चलो ये आपने बना लिया। हाँ अभी देखो ये सर हमने डायग्राम तो बना लिया प्रॉपर, ये आपने डायग्राम तो प्रॉपर बना लिया सर। चलिए आप देखते हैं कि कौन सा चारों के चारों कंक्लूजन फॉलो होना चाहिए। ऑल बॉटल आर लीड, फिर देखिए सर इसने जो पहले ही पूछा आपको ऑल बॉटल आर लीड, सारे के सारे ये जो बॉटल है ये लीड के अंदर होना चाहिए। सर सारे के सारे जो बॉटल है वो तो जार के अंदर है, और ये बॉटल और ये लीड का तो कोई भी रिलेशन नहीं है सर। ये बॉटल की हद यहीं तक है और ये लीड की हद यहीं तक है सर। बॉटल और लीड का कोई भी रिलेशन ही नहीं है सर ऑल का। इसका मतलब है ये पहले ही गलत हो गया, और जैसे ही पहला गलत हो गया इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी गलत हो गया।
समझ में आ गया? कितने लोगों को समझ में आया क्लास? उम्मीद करता हूं आप सबको समझ में आया। क्यों ऐसा बोल रहा हूं सर मैं? क्योंकि डायग्राम तो ऐसा बना लिया हमने, ये जो स्टेटमेंट, ये जो ऑप्शन नंबर बी का जो स्टेटमेंट था, ये चारों स्टेटमेंट से, ये वाले चारों इसका मैंने यूज करके डायग्राम बनाया और ये डायग्राम से चारों के चारों कंक्लूजन फॉलो होना चाहिए, तभी ये कंक्लूजन, तभी ये स्टेटमेंट ट्रू होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी का। पर सर इससे तो जो पहला ही कंक्लूजन है यही वाला तो फॉल्स हो जा रहा है, क्योंकि बोल रहा है ऑल बॉटल आर लीड, तो ये सारे के सारे बॉटल तो लीड के अंदर है ही नहीं सर, इसका मतलब है यही गलत हो गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी गलत हो गया। समझ में आया? स्टेटमेंट सी, चलो ऑप्शन नंबर सी के स्टेटमेंट में चलते हैं, उससे डायग्राम बनाते हैं, ठीक है सर। दो तो गलत हो गए, ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो गया, ऑप्शन नंबर ए भी गलत हो गया। अब, अब चलते हैं हम सी के तरफ, ठीक है, आ जाइए सी के तरफ चलते हैं। ओके सर, अब चलते हैं हम लोग ऑप्शन नंबर सी के तरफ। यस, देखिए ऑल बॉटल आर जार, अब बोलता है option number, option number C के स्टेटमेंट हम निकाल रहे हैं, सी के स्टेटमेंट से डायग्राम निकाल रहे हैं। ऑल बॉटल आर जार, सारे के सारे जो ये बॉटल है ये किसके अंदर है बेटा? जार के अंदर है। ऑल बॉटल आर जार. उसके बाद all jar are container, all jar are container, all jar are container. Then all container are lid, all container are lid, ये सारे के सारे जो कंटेनर है ये लीड है। उसके बाद no lid are cap, no lid are cap, कोई भी जो लीड है ये कैप नहीं है, ऐसा बोल रहा है सर। अच्छा, यहाँ पे तो निगेटिव बना, negative diagram positive conclusion, sir ये भी गलत होने वाला है, क्योंकि हमारे पास एक भी कंक्लूजन में, देखिए इसका शॉर्टकट क्या होता है पता है, यहाँ पे सर आपने निगेटिव डायग्राम निकाल दी और पूरे के पूरे पॉजिटिव कंक्लूजन है, एक भी निगेटिव कंक्लूजन नहीं है। तो चलिए देखते हैं सही होगा क्या नहीं। तो ऑल बॉटल आर जार, ये सब निकाल दिया सर आपने बराबर। ऑल बॉटल आर लीड, सारे के सारे जो बॉटल है वो, वो लीड के अंदर है कि सारे के सारे बॉटल? हाँ सर, सारे की सारी बॉटल किसके अंदर है? लीड के अंदर है। ऑल बॉटल आर लीड, तो सर ये तो पहला तो ट्रू हो गया। अब क्लास देखो ये पहला अब जाके ट्रू हो गया यहाँ पे, ठीक है, मतलब सर ये तो ट्रू हो गया है ना। अभी some container are bottle, some container are bottle, देखिए सर ये जो कंटेनर है, ये जो कंटेनर है, ये कंटेनर के अंदर में क्या है? बॉटल है, तो कंटेनर का ही सम पार्ट क्या हो जाएगा? बॉटल, क्योंकि कंटेनर का जो सर्कल है वो तो बड़ा है सर, और ये कंटेनर के सर्कल में ही बॉटल का सम पार्ट है, इसका मतलब कंटेनर का ही सम पार्ट क्या हो गया? बॉटल हो गया। तो यही तो पूछ रहा है कि some container are bottle, yes sir some container are bottle है।
समझ पा रहे हो क्या आप लोग यहाँ तक? वैसे भी मैं आपको कंसेप्ट बता चुका हूँ पहले कि अगर ऑल ए आर बी होगा, अगर ऑल ए आर बी होगा तो सम बी आर ए बी होगा। क्यों? क्योंकि ये बी के ही सर्कल में, ये जो बी का सर्कल है, ये जो महाराष्ट्र का सर्कल है, उसी में तो थोड़ा सा हिस्से में नागपुर है ना, यानी कि महाराष्ट्र के ही सम पार्ट में नागपुर है, इसका मतलब सम बी आर ए। अब ये बी इक्वल टू महाराष्ट्र मान लो और ये ए इक्वल टू नागपुर मान लो, ये एक ए इक्वल टू नागपुर मान लो। तो सर महाराष्ट्र के ही सम पार्ट में तो नागपुर है, इसका ही मतलब महाराष्ट्र मतलब बी और नागपुर मतलब ए, इसका मतलब बी का ही सम पार्ट ए है, तो सम बी आर ए। मेरी बात समझ में आई कि बेटा सब लोगों को पक्का? चलिए सम बी आर ए, इसका ही मतलब होता है कि अगर कंटेनर के अंदर में ही बॉटल है, इसका मतलब कंटेनर का ही सम पार्ट क्या है, बॉटल है, तो सम कंटेनर और बॉटल, ये भी ट्रू हो जाएगा। उसके बाद सम कैप आर लीड, बोलता है सम कैप आर लीड, तो देखिए अब सम कैप आर लीड, अब सर ये जो आप पूछ रहे थर्ड वाला, ये कैप और लीड का तो ऐसा कैप और लीड का तो सम का रिलेशन होना था, तो यहाँ पे देखो इस डायग्राम में कैसा है, लीड और कैप का तो निगेटिव का रिलेशन है सर, ये जो लीड है और ये जो कैप है इसका तो निगेटिव रिलेशन है सर, इसका मतलब ये तो बेटा गलत हो गया। मेरी बात समझ में आ रही है क्या आप लोगों को? ये तो गलत हो गया। इसका मतलब है कि अगर आप ये देखिए कंक्लूजन नंबर ये जो थर्ड है सम कैप आर लीड, अगर ये गलत हो गया तो सर ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो गया। क्यों? क्योंकि ऑप्शन नंबर अगर सी से आप कंक्लूजन ये सारे के सारे ट्रू होना चाहिए था, अगर एक भी कंक्लूजन गलत हुआ इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी से आंसर नहीं आ सकता। समझ पा रहे हो बेटा? चलिए तो ऑप्शन नंबर सी से आंसर नहीं आएगा। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी, अब ऑप्शन नंबर डी से देखो सम लीड आर जार। हाँ अब मुझे एक बात बताओ, सम लीड आर जार, चलिए देखते हैं। अरे ये ये चेक क्यों करोगे सर? आप पहले इस ऑप्शन नंबर डी में आओ, ऑप्शन नंबर डी का आप ये स्टेटमेंट से पहले डायग्राम बनाओ और उस डायग्राम से देखो कि कौन सा कंक्लूजन फॉल्स कर रहे हैं। चारों के चारों कंक्लूजन फॉल्स होने चाहिए, आ, मतलब फॉलो होना चाहिए। समझ पा रहे हो क्या बेटा? चलो अब आ जाऊंगा मैं ऑप्शन नंबर डी पे। देखिए अभी तक हमने क्या किया सर, अभी तक हमने ये चेक किया कि सर पहले ऑप्शन नंबर ए चेक किया, तो ये इससे भी अगर एक भी कंक्लूजन गलत हुआ तो समझाओ कि ऑप्शन नंबर ए से आंसर आ ही नहीं रहा। फिर हमने ऑप्शन नंबर बी के स्टेटमेंट से डायग्राम बनाया तो उससे भी एक गलत हो गया, तो फिर मैं, मैंने बोला कि कंक्लूजन में अगर एक भी गलत हो गया तो ऑप्शन नंबर बी काम नहीं कर रहा। उसके बाद ऑप्शन नंबर सी से हमने डायग्राम बनाया, ऑप्शन नंबर सी के स्टेटमेंट से हमने डायग्राम बनाया, तो ये जो थर्ड वाला कंक्लूजन था हमारा ये गलत हो गया यहाँ पे जाके, इसका मतलब ऑप्शन ए भी गलत हो गया, ऑप्शन बी भी गलत हो गया, ऑप्शन सी भी गलत हो गया। अब आ जाओ बेटा डी से डायग्राम बनाते हैं। चलो ऑल बॉटल आर जार, अब इसका मैं शॉर्टकट भी बताता हूं, पर पहले basic all bottle are jar, क्योंकि मुझे मालूम है ना बेटा आपको शॉर्टकट भी चाहिए तो बताता हूं ना मैं। ऑल बॉटल आर जार, सारा का सारा जो बॉटल है ये किसके अंदर है, जार के अंदर है। उसके बाद बोलता है नो जार आर कंटेनर, नेक्स्ट बोल रहा है नो जार आर कंटेनर, ठीक है। All bottle are jar, no jar are container, no jar are container, तो ये कंटेनर नहीं है कोई भी, ओके सर। उसके बाद ऑल कंटेनर आर लीड, सारा का सारा ये जो कंटेनर है ये किसके अंदर है बेटा, ये लीड के अंदर है। All container are lid, then all lid are cap. अब बोलता है याद रखना ऑल लीड आर कैप है तो थोड़ा दूर से बनाना इसको। ये कंटे देखो निगेटिव जो है वो निगेटिव ऐसा लगा है कि सर जार और कंटेनर का निगेटिव लगा है, जार और लीड का निगेटिव नहीं लगा है। उसी तरह से बोल रहा है कि ऑल लीड आर कैप, तो अगर सारा का सारा लीड कैप के अंदर है, ये सारा का सारा लीड अगर कैप के अंदर है, इसका मतलब कि जार और कैप का निगेटिव का रिलेशन नहीं है। मेरी बात समझ पा रहे हो? सिर्फ जार और कंटेनर का निगेटिव रिलेशन है। यहाँ दिया ना देखो, नो जार और कंटेनर, सिर्फ जार और कंटेनर का निगेटिव रिलेशन है, जार और कैप का निगेटिव रिलेशन नहीं। हाँ, कैप का, कैप का सम पार्ट कंटेनर है और कंटेनर निगेटिव है जार से, इसका मतलब some cap are not jar, ये ट्रू हो सकता है। कैप के तरफ से कैप का सम पार्ट कौन है, ये लीड भी है, और कैप का सम पार्ट कौन है, कंटेनर है। तो कैप का सम पार्ट कंटेनर और कंटेनर अगर निगेटिव है जार से, इसका मतलब some cap are not jar, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। चलो अब मुझे बताओ, ये डायग्राम निकला सर आपका। अब इससे आपको कंक्लूजन चेक करना है कि सर चारों के चारों कंक्लूजन कैसे होना चाहिए, ट्रू होने चाहिए हंड्रेड परसेंट, तभी option number D is the correct answer होगा। अगर एक भी गलत हुआ तो, अगर कंक्लूजन एक भी गलत हुआ तो सर गलत, तो कंक्लूजन अगर एक भी गलत हुआ तो ऑप्शन नंबर डी ही गलत हो जाएगा। चलिए आइए चेक करते हैं हम लोग। पहला क्या बोला है देखो बेटा, बोलता है ऑल बॉटल आर लीड, सारे की सारी बॉटल लीड। सर पहले ही गलत हो गया ना, इसने जो बोला सारे की सारी बॉटल क्या है, सारे की सारी बॉटल है, बोलता लीड। तो आप बताओ क्या सारे की सारी बॉटल लीड है क्या? सारे के सारी बॉटल लीड के अंदर रहनी चाहिए, सारे के सारी बॉटल लीड के अंदर रहनी चाहिए, है क्या बताओ? नहीं है सर। अगर बेटा नहीं है तो सिंपल सी बात है कि ये तो गलत हो गया सर। समझ पा रहे हो तुम लोग? हाँ, अभी ऑल बॉटल आर लीड, ये भी गलत हो गया सर, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, पहले ही गलत हो गया sir, all bottle are lid है ही नहीं, तो पहले ही अगर गलत हो गया इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी गलत हो गया। उम्मीद करता हूं बेटा कि आप लोगों को सबको समझ में आया होगा, ठीक है। अब ऑप्शन नंबर ई में आ जाओ। चलो अब ऑप्शन नंबर ई में जो स्टेटमेंट दिया उससे आप डायग्राम बनाएंगे। तो सर ये तो बहुत मतलब हमको आंसर समझ में तो आ रहा है परंतु टाइम लेगा सर ये तो, तो उसी के लिए तो शॉर्टकट होता है। दो मिनट रुक जाओ, अब भी हम शॉर्टकट के तरफ आते हैं, ठीक है। हाँ चलिए अभी आ जाइए, ये भी बना के देख लेते हैं। इसको क्यों छोड़े हम सर, हम स्टेट ऑप्शन नंबर ई के स्टेटमेंट से डायग्राम बनाएंगे। All bottle are jar, all bottle are jar, all bottle are jar.
हाँ, शॉर्टकट भी लिख सकते हो, बॉटल का बी, जार का J, all jar are container और jar are container, then all container are lid, ये सारा का सारा जो कंटेनर है ये किसके अंदर है बेटा, ये लीड के अंदर है। उसके बाद all container lid, all lid are cap, all lid are cap, all lid are cap, ऐसा बन जाएगा सर। चलो बताइए, यस हाँ, अभी बोलो ऑप्शन नंबर ई। हाँ अब बताइए ऑप्शन नंबर ई से क्या आंसर आएगा। चलिए देखते हैं, ऑल बॉटल आर लीड, हाँ ये सही होगा सर, ऑल बॉटल, देखो सारी के सारी बॉटल किसके अंदर है बेटा, लीड के अंदर है, तो सारे के सारी जो बॉटल है वो लीड के अंदर है, इसका मतलब ये तो ट्रू हो गया सर पहला। सम कंटेनर आर बॉटल, मतलब सर ये जो कंटेनर और ये जो बॉटल है इसमें सम का रिलेशन होना चाहिए, और सम का रिलेशन कैसा होता है बेटा डायग्राम में, कंटेनर का जो कुछ हिस्सा है वो टच होता है किसमें, बॉटल में टच होता है, या तो पूरा का पूरा जो कंटेनर है वो बॉटल के अंदर अगर होगा, इसका मतलब सम पार्ट कंटेनर का बॉटल में है और बॉटल का भी सम पार्ट कंटेनर में है, ये प्रूफ हो जाता है। समझ में आया? तो सिंपल है सर, सम कंटेनर, ये देखिए ये कंटेनर हमारा ये है और सम कंटेनर और बॉटल, कंटेनर के अंदर ही तो बॉटल है सर, इसका मतलब कंटेनर का ही सम पार्ट क्या है, बॉटल है ना सर, ये तो कंटेनर का हिस्सा बड़ा है और कंटेनर के अंदर में जार भी है और कंटेनर के अंदर में बॉटल भी है, इसका मतलब कंटेनर का सम पार्ट जार भी होगा और कंटेनर का सम पार्ट बॉटल भी होगा। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या आप लोग? तो बस सर यही हमारा आंसर है। तो ये भी देखो सम कंटेनर और बॉटल, ये भी ट्रू है। Some cap are lid, yes sir, ये देखिए ये जो कैप का सर्कल है ये तो बड़ा सर्कल है, ये जो कैप का सर्कल है ये तो बड़ा सर्कल है, ये कैप का ही सम पार्ट कौन है, लीड है, ये कैप का ही सम पार्ट कौन है, कंटेनर है, ये कैप का ही सम पार्ट कौन है, जार है, ये कैप का ही सम पार्ट कौन है, बॉटल है। तो उसी में से तो पूछा है ना एक, सॉरी उसी में उसी में से तो पूछा ना सम कैप आर लीड, तो कैप का ही देखो कैप का ही सम पार्ट कौन है, लीड है, तो ये भी तो ट्रू हो गया। उसके बाद सम लीड आर जार, अब सर ये देखो ये लीड का ही जो हिस्सा है वो तो लीड के अंदर पूरे के पूरे लीड के अंदर तो जार है ना, पूरा का पूरा जार लीड के अंदर, इसका मतलब लीड का ही सम पार्ट जार है, तो सम लीड आर जार, ये भी ट्रू हो जाएगा। इसका ही मतलब क्लास कि सर इसका ही मतलब हो रहा है कि आपने जो ऑप्शन नंबर ई से जो डायग्राम बनाया उस डायग्राम से हंड्रेड परसेंट मेरे चारों के चारों ये जो कंक्लूजन है ये चारों के चारों कंक्लूजन फॉलो हो रहे हैं। इसका ही मतलब है कि option number E is a correct answer, option number E is a correct answer. बेटा सबको समझ में आया? चलिए अब याद रखना तुम लोग शॉर्टकट कैसा होता है सर। देखो अभी अब मुझे बताओ शॉर्टकट, चलो मैं इसके ऊपर अब शॉर्टकट बता रहा हूं आपको, ठीक है। हाँ देखिए शॉर्टकट देखिए, देखो शॉर्टकट। अब मुझे बताओ कि सर जैसे यहाँ पे ये जो ऑप्शन नंबर ए का स्टेटमेंट है इसमें सम है, सम है, सम है और सम है, इसका मतलब जब पूरे के पूरे डायग्राम सम है, some bottle are jar, some jar are container, some container are lid और sir some lid are cap, तो सर सब तो सम का रिलेशन है, सब के सब सम का रिलेशन है, परंतु कंक्लूजन में आपको क्या पूछा है, ऑल का रिलेशन पूछा है ना। तो जब भी आपको डायग्राम में अगर सम का रिलेशन होता है, जब भी आपको डायग्राम में अगर सम का रिलेशन होगा, अगर सम का रिलेशन होगा, सम का रिलेशन होगा, रिलेशन होगा तो डेफिनेट में ऑल का रिलेशन नहीं हो सकता। डेफिनेट मतलब कंक्लूजन, डेफिनेट कंक्लूजन ऑल का नहीं पूछ सकते हम, डेफिनेट कंक्लूजन में ऑल का रिलेशन नहीं हो सकता, ऑल का रिलेशन नहीं हो सकता, ऑल का रिलेशन, रिलेशन नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। क्यों सर? क्योंकि सर हमको पता है सबके सब डायग्राम में सम का रिलेशन है, सबके सब डायग्राम में सम का रिलेशन है, और अगर सम का रिलेशन है इसी का मतलब है, अगर क्या बोला मैंने, अगर सम का रिलेशन है इसी का क्या मतलब है बेटा कि ऑल का रिलेशन नहीं हो सकता, ऑल का रिलेशन फॉल्स हो जाएगा। समझ में आया? तो ऑल का रिलेशन जैसे ही देखा आपने, इसका मतलब ये वाला ही पहला फॉल हो जाएगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए तो गया। फिर देखो यहाँ पे ऑल बॉटल आर जार है, all container are lid, some jar are container, तो यहाँ पे भी sir all bottle are jar, सारे के सारे। हमको पूछा क्या ऑल बॉटल आर लीड होना था, तो all bottle are direct lid दिखता है क्या? ये दिखना चाहिए तुमको, all bottle are lid, all bottle are jar, some jar are container, all container are lid और ऑल लीड आर कैप। तो सर कम से कम ऑल बॉटल ये लीड होना था, तो यहाँ दिखना था ऑल बॉटल आर, नहीं, नहीं दिखता, या फिर कम से कम ये जो लीड है ये सा, ये लीड के आ, आ, लीड के अंदर ऑल बॉटल आर लीड, ये कम से कम ये जो लीड है ये पूरे की पूरी जार के अंदर होना था। ऑल लीड आर जार है क्या? ऑल लीड आर जार नहीं sir, all lid are jar तो है नहीं सर। तो इसका मतलब ये ऑल बॉटल आर लीड यहाँ पे नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक तो दिख नहीं रहा, ऊपर से अगर हम डायग्राम भी बनाते हैं तो सर वो डायग्राम में भी नहीं आएगा ना। ये देखो सिंपल है ना, ऑल बॉटल आर जार है, ऑल बॉटल आर जार है, ये बन गया जार, सम जार आर कंटेनर। जैसे ही आपने सम जार आर कंटेनर बनाया, ऑल कंटेनर आर लीड बनाया और ऑल लीड आर कैप बनाया, ऑल लीड आर कैप आएगा। और उसने मुझे पहले ही क्या बोला, ऑल बॉटल आर लीड, सारे के सारी बॉटल लीड के अंदर आनी चाहिए ना। तो सर ये बॉटल का सर्कल है और ये लीड का सर्कल है, सर दोनों में भी तो कोई भी टच नहीं है, मतलब ऑल का रिलेशन तो है ही नहीं वहां, टच टच होता तो सम का रिलेशन होता, पर हमको तो चाहिए ऑल का रिलेशन, तो ऑल का रिलेशन नहीं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो गया। ठीक है, तीसरे में क्या हो जाता है ना, तीसरे में क्या बोला है, all bottle are jar, all jar are container, all container are lid, और ये जो नो का रिलेशन दिया ना, नो लीड इज कैप, ये देखिए, अगर मुझे डायग्राम में no lid is cap already दिया है तो नो लीड अगर कैप दिया है, इसका मतलब यहाँ पे आपको देखो ऑप्शन नंबर ये कंक्लूजन नंबर इसमें देखो थर्ड लाइन में सम कैप आर लीड पूछा, तो ये कैप ये लीड के अंदर कैसे जाएगा जब यहाँ पे नो लीड इज कैप दिया, नो कैप लीड दे, दे दिया है, नो लीड इज कैप दे दिया है निगेटिव रिलेशन, जब यहाँ पे पहले ही मुझे निगेटिव रिलेशन दे दिया है, निगेटिव रिलेशन दे दिया है लीड के बीच में एंड लीड के बीच में और कैप के बीच में जब निगेटिव रिलेशन है तो फिर सम कैप आर लीड कैसे हो सकता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? ठीक है, उसके बाद चलो, उसके बाद सर ये भी गलत हो गया, मतलब ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब डी ऑप्शन देखो, यहाँ पे देखो नो जार और कंटेनर दे दिया, वही बात बोल रहा हूं मैं कि नो जार और कंटेनर दिया, मतलब नो जार आर कंटेनर दे दिया है, तो अगर इसके बारे में कोई भी देखो, अगर नो जार अगर कंटेनर दिया है तो यहाँ पे आप सम अगर पूछा होगा जार और कंटेनर के बीच में तो भी गलत हो जाएगा, या ऑल भी पूछा होगा जार और कंटेनर के बीच में तो भी गलत हो जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे हो? तो सर अगर तो यही तो बात है ना, यही बात है बेटा, तो यही तो बात है, तो इसी की वजह से क्या हो गया, गलत हो गया। अब आ जाओ, आ, जार और कंटेनर का कुछ पूछा है क्या? हाँ सर, कंटेनर और जार, आ, सम लीड आर जार पूछा है इसने, और some cap are lid, some container are bottle, all bottle are lid, all bottle are lid. हाँ तो सर एक काम करो, अगर आपने निगेटिव डायग्राम निकल रहा है आपका, देखो ऑप्शन नंबर डी में निगेटिव नो जार और कंटेनर बोलता है, और नो जार और कंटेनर, और, और कुछ बोला है कि all bottle are jar, all bottle are jar, सारी की सारी बॉटल जार के अंदर है, तो सम कंटेनर आर बॉटल, ये देखो सम कंटेनर आर बॉटल गया। ये देखो बेटा, ये जो कंटेनर है ये सर्कल हुआ और ये बॉटल का तो ये सर्कल हुआ, इसका मतलब कंटेनर और अगर कंटेनर और जार ही निगेटिव है तो जार के अंदर कौन है, बॉटल है, जार के अंदर कौन है, ये बॉटल है, तो ये बॉटल भी निगेटिव हो जाएगी ना कंटेनर के साथ में। इसका मतलब सर बॉटल और कंटेनर का रिलेशन, ये कंटेनर का रिलेशन पहले से निगेटिव लगा हुआ है, तो फिर सम कंटेनर और बॉटल कैसे हो सकती है? इसका मतलब ये जो बी ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा, और जैसे ही कंक्लूजन में बी ऑप्शन गलत हुआ इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी भी गलत हो गया। समझ में आ गया सबको पक्का? चलिए उम्मीद करता हूँ क्लास आप सभी को समझ में आया होगा। ठीक है, हाँ उसके बाद नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट ले लो ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट क्या है? ऑप्शन नंबर ई है। नेक्स्ट क्या है बेटा? ऑप्शन नंबर ई है। तो ऑप्शन नंबर ई, यस, अब देखो बेटा ऑप्शन नंबर ई से कैसे बनाओगे आप? सर सिंपल है ना, जब ये चारों के चारों ही गलत हो रहे हैं, ये चारों के चारों गलत हो रहे हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ई तो आंसर आएगा, क्योंकि कोई ना कोई तो आंसर देना पड़ेगा हमको, और यहाँ पे नन ऑफ दिस भी नहीं है अभी ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर ई करेक्ट आएगा। फिर भी देखो ऑल बॉटल आर जाल, और jar are container, all container are lid और ऑल लीड आर कैप, सारे के सारे पॉजिटिव, सारे के सारे पॉजिटिव डायग्राम पॉजिटिव बनेगा और कंक्लूजन भी हमारे सारे के सारे कैसे हैं, पॉजिटिव है सर। इसका मतलब है कि हंड्रेड परसेंट संभावना है यहाँ पे कि ये जो ऑप्शन नंबर ई है ये तो सर सही होगा करके, समझ में आ रहा है? तो फिर भी देख लो, सिंपल है, all bottle are jar, all bottle are jar, ये बन गया jar, all jar are container, ये बन गया ऑल जार आर कंटेनर, उसके बाद ऑल कंटेनर आर लीड, ये सारा का सारा कंटेनर बन गया लीड, और बोलता है ऑल लीड आर कैप, और सारे के सारे ये लीड हो जाएगी किसके अंदर, कैप के अंदर। तो सिंपल है। अब सर कुछ भी पूछो ना आप तो वो तो ट्रू हो गई, ऑल बॉटल आर लीड, सारे के सारे बॉटल लीड के अंदर, हाँ सर है, ये भी ट्रू। और some container bottle, some container bottle, container के अंदर में अगर बॉटल है तो पूरा का पूरा बॉटल भी कंटेनर के अंदर है, और सम पार्ट भी बॉटल कंटेनर के अंदर रहेगा, और सम कंटेनर, और कंटेनर का ही जब ये कंटेनर का सर्कल बड़ा है तो कंटेनर का ही सम पार्ट क्या रहेगा, बॉटल रहेगा, तो सम कंटेनर बॉटल पूछा, ये भी true. Some cap are lid, some cap are lid, ये कैप के अंदर लीड है ना सर, ये तो है, तो ये ट्रू हो गया। Some lid are jar, some lid are jar, lid का ही सम हिस्सा क्या है, जार है, क्योंकि जो लीड है वो बड़ा सर्कल है, अगर पूरा का पूरा जार ही लीड के अंदर है तो लीड ही, लीड के ही अंदर पूरा का पूरा जार है, इसका मतलब लीड का ही सम पार्ट कौन है, जार है, तो सम लीड आर जार पूछा तो ये भी ट्रू हो जाएगा। उम्मीद करता हूं क्लास आप लोग हंड्रेड परसेंट समझ पाए होंगे, ठीक है बेटा। चलिए अब, अब बढ़ते हैं हम लोग सामने की ओर, ठीक है। हाँ अभी देखो अब हम बढ़ रहे हैं सामने की ओर, आ जाओ। अब मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर सेकेंड, आइए सेकंड में क्वेश्चन नंबर, ठीक है, जस्ट मिनट, हाँ एक मिनट, एक मिनट, ओ हो हो, कोई बात नहीं सर, आ, दो मिनट, जस्ट मिनट वेट करना बेटा। हाँ मैं जरा इसको, हमारा ओपन टैब गायब हो गया, इसको ले लेता हूँ ओपन टैब को। यस देखो इधर ये आ जाएगा हमारा ओपन टैब, और इसको हम इंपोर्ट कर लेते हैं डॉक्यूमेंट में जाके। दो मिनट रुकना है ना, ठीक है। चलो ये आ गया हमारा। हाँ अब कहाँ थे बेटा हम लोग, नेक्स्ट स्लाइड में थे सर, हम कौन से स्लाइड में थे, ये वाला। अच्छा चलिए आ जाइए। ओके ओके ओके, कोई बात नहीं, ओके दो मिनट। हाँ हाँ ये देखिए, चलिए अब कहाँ थे सर ये, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे थे, तो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड आ गया आपके स्क्रीन में। अब बनाइए बेटा आप लोग, मतलब क्या कंसेप्ट है कि सर अगर ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर ए के स्टेटमेंट से जो भी डायग्राम बनाएँगे उससे चारों के चारों कंक्लूजन क्या आना चाहिए, चारों के चारों कंक्लूजन ट्रू होना चाहिए, तभी ऑप्शन नंबर ए सही हो सकता है। मान लो अगर ऑप्शन नंबर ए में से कोई भी एक कंक्लूजन यहाँ पे गलत हो गया तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आंसर नहीं होगा। फिर हम जाएँगे ऑप्शन नंबर बी के स्टेटमेंट के पास से, फिर उससे हम डायग्राम बनाएँगे, उससे हम डायग्राम बनाएँगे, तो ऑप्शन नंबर बी से अगर ये चारों के चारों ट्रू हो जाते हैं, ये चारों के चारों अगर ट्रू हो जाते हैं तो मैं बोलूँगा ऑप्शन नंबर बी सही, ऑप्शन नंबर बी का जो स्टेटमेंट है उससे चारों के चारों कंक्लूजन ट्रू हो रहे हैं, तो इसका मतलब option number B correct answer रहेगा। ऐसा मतलब जो भी आप स्टेटमेंट उठाएँगे उससे चारों के चारों कंक्लूजन ट्रू होना चाहिए। अगर एक भी कंक्लूजन गलत हुआ इसका मतलब वो स्टेटमेंट ही गलत हो गया, वो ऑप्शन ही गलत हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए यस नेक्स्ट, अब बढ़ते हैं हम लोग सामने की तरफ। देखिए हाँ आ जाइए यहाँ पे, क्वेश्चन आज बहुत सारे सर अपने पास में, ठीक है। हाँ चलिए, सम इंसेक्ट आर बर्ड, तो हम बनाएँगे, आ, हम डायग्राम बनाएँगे सर, पहले ऑप्शन नंबर ए के स्टेटमेंट से डायग्राम बनाते हैं हम लोग, ठीक है। सम इंसेक्ट आर पेट, ठीक है बनाओ सर। सम इंसेक्ट पहले बेसिक्स है, ठीक है। Some insect are pet, pet, उसके बाद सम पेस्ट आर, अच्छा पेस्ट है क्या ये, ठीक है पेस्ट ले लो। और some pest are bird, some pest are bird, ये ले लो bird, some pest are bird. उसके बाद no bird is amphibian, no bird is amphibian, तो कोई भी बर्ड ये जो है ये एम्फीबियन नहीं होगा। उसके बाद ऑल एम्फीबियन आर एनिमल, तो बोलता है सारा का सारा जो एम्फीबियंस है, सारा का सारा जो एम्फीबियंस है वो क्या है बेटा, एनिमल है बोल रहा है, ठीक है सर। ये डायग्राम तो हमने बना लिया। अब सर मुझे बताइए, चलिए अब मुझे बताओ कि सर ये आपने बना लिया sir, then some insect are, अच्छा इससे हम कंक्लूजन चेक करेंगे। सम इंसेक्ट आर बर्ड, अरे सर ये इंसेक्ट यहाँ पे है और ये बर्ड यहाँ पे, हाँ भाई है ना, ये बर्ड का सम का, ये जो बर्ड का सर्कल है, ये बर्ड का सर्कल ये इंसेक्ट के साथ में टच हो रहा है, और जैसे टच हो रहा है मतलब ये तो ट्रू हो गया। पर sir some animal are not bird, some animal, some animal are not bird, ये भी ट्रू हो गया सर। एनिमल का जो हिस्सा, एनिमल, एनिमल का सम पार्ट क्या है, ये एम्फीबियंस है, और एम्फीबियंस निगेटिव किसके साथ लगा है, बर्ड के साथ लगा है, इसका मतलब some animal are not bird, तो यही तो पूछा है, some animal are not bird, ये भी ट्रू हो गया sir. No pest, no pest are amphibians, no pest are amphibians, हाँ सर ये सही है।
नो पेस्ट आर एम्बिफियंस मतलब सर ये जो पेस्ट था, ये जो पेस्ट है, पेस्ट, ये जो पेस्ट है ये किसके अंदर है बेटा? बर्ड के अंदर है, और पूरा का पूरा बर्ड का निगेटिव किसके साथ लगा है? एम्बिफियन के साथ लगा है। इसका मतलब अगर एम्बिफियन का सर्कल और बर्ड का सर्कल अगर निगेटिव है, ये बर्ड का सर्कल और ये एम्बिफियन का सर्कल अगर निगेटिव है, इसी का मतलब होता है कि एम्बिफियन और पेस्ट, एम्बिफियन और पेस्ट ये भी निगेटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये बर्ड के अंदर है। देखो अगर बड़ा सर्कल जैसे ये ए है, ये सही ये है, ए अगर ये निगेटिव हो जाता है इस बड़े वाले बी के सर्कल के साथ, और ए के अंदर मान लो छोटा सा सर्कल है सी का, ए के अंदर मान लो छोटा सा सर्कल डी का, तो सर जब ये ए का सर्कल बड़ा वाला निगेटिव है बी के साथ में, तो ए के अंदर में जितने भी छोटे छोटे सर्कल रहेंगे वो सब निगेटिव हो जाएंगे बी के साथ में। तो देखो ये बर्ड का निगेटिव था एम्बिफियंस के साथ में, ये बर्ड का निगेटिव था एम्बिफियन के साथ में, इसका मतलब बर्ड के अंदर कौन था बेटा? पेस्ट था, तो पेस्ट हो जाएगा निगेटिव एम्बिफियन के साथ में। मेरी बात समझ में आई सबको? ठीक है चलो, तो नो पेस्ट इज एम्बिफियन ये भी ट्रू हो जाएगा सर। उसके बाद some insect are not amphibians, बोल रहा है some insect are not amphibians, ये भी सही है सर। क्या बोला इसने? इसने बोला some insect are, some insect are not amphibians, ठीक है, तो ये भी ट्रू हो जाएगा। समझ पा रहे हो क्या नहीं समझ पा रहे आप लोग? समझ पा रहे हो? चलो, some insect are not amphibians, क्यों सर ऐसा? क्योंकि बेटा देखो ये जो इंसेक्ट है, ये जो इंसेक्ट है इसका थोड़ा सा सर्कल किसके अंदर गया है? ये बर्ड के अंदर गया है। थोड़ा सा सर्कल ये जो बर्ड है इसके अंदर गया है, बर्ड का सर्कल के अंदर इंसेक्ट का सर्कल गया है, और ये बर्ड निगेटिव किससे? एम्बिफियन से। इसका मतलब जितना भी इंसेक्ट, जैसे यहाँ पे मान लो एक जी है, जी पॉइंट है, जी का सर्कल थोड़ा सा टच हुआ है किससे? जी का सर्कल थोड़ा सा टच हुआ है मान लो ये बर्ड से, और बर्ड निगेटिव एम्बिफियन से, तो सर जी का जितना भी सर्कल बर्ड के अंदर जाएगा, मतलब कितना सर्कल गया, थोड़ा सा सर्कल गया, थोड़ा सर्कल को क्या बोलते हैं? सम पार्ट, यानी कि जितना भी जी का सम पार्ट गया है बर्ड के अंदर उतना निगेटिव हो जाएगा किसके साथ? एम्बिफियंस के साथ। इसका मतलब some G are not amphibians. तो ऐसा ही, तो उसी हिसाब से इंसेक्ट का जो सर्कल है वो इंसेक्ट का थोड़ा सा सर्कल बर्ड के अंदर गया, और वो जो थोड़ा सा सर्कल है इंसेक्ट का जो बर्ड के अंदर गया वो निगेटिव हो जाएगा एम्बिफियन के साथ। तो यही तो पूछा है some insect are not amphibians, तो ये भी तो ट्रू है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए का यूज करने से हमको पता चल रहा है कि ये चारों के चारों स्टेटमेंट ट्रू है, ये चारों के चारों कंक्लूजन ट्रू है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट आंसर आ जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं क्या? तो सर ये बी भी गलत आना चाहिए, ये सी भी गलत आना चाहिए, डी भी और ई भी गलत आना चाहिए। तो आते हैं क्या देखो बरा, आते हैं क्या देखो बरा, चलिए देखते हैं हम लोग। अब मुझे बताओ, यस यस। अब सर ये तो पहला तो ट्रू आ गया हमारा, ये क्या आ गया बेटा, पहला, पहला तो सर ट्रू आ गया। तो ये बी, बी क्या ट्रू है क्या, ये देखना है आपको, समझ पा रहे हो आप लोग? जो बी है ये ट्रू है क्या, ये आपको देखना है। चलो आओ भरा देखते हैं सर बी ट्रू हो रहा है क्या, आ जाओ बी देखते हैं। सम इंसेक्ट आर पेस्ट, क्या बोला उसने, सम इंसेक्ट आर पेस्ट, ठीक है, सम इंसेक्ट आर पेस्ट। तो बी देखते हैं, some insect are pest, diagram बना लो या सिंपल आप समझ सकते हो कि देखो यहाँ पे some insect pest all all all, sorry, इसका ही मतलब है कि जब सर इस स्टेटमेंट से पूरा का पूरा अगर पॉजिटिव डायग्राम बनने वाला है, इस स्टेटमेंट से अगर देखो शॉर्टकट बताता हूँ, पॉजिटिव डायग्राम बनने वाला है तो अगर पूरा का पूरा पॉजिटिव डायग्राम रहेगा तो यहाँ पे अगर आप निगेटिव कंक्लूजन पूछोगे तो वो निगेटिव कंक्लूजन यहाँ फॉल्स हो जाता है। क्यों? क्योंकि डायग्राम अगर पॉजिटिव है, डायग्राम अगर पॉजिटिव है तो निगेटिव कंक्लूजन गलत हो जाएगा। तो यहाँ तो निगेटिव कंक्लूजन पूछा है sir, no pest are amphibians, तो ये तो ट्रू हो ही नहीं सकता। इसका मतलब है ऑप्शन नंबर बी ट्रू हो ही नहीं सकता। समझ गए? सिंपल सा फंडा है कि डायग्राम अगर पॉजिटिव तो कंक्लूजन भी पॉजिटिव ही ट्रू होते हैं, निगेटिव ट्रू हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे डायग्राम पॉजिटिव था और कंक्लूजन में क्या पूछ रहा है, वो निगेटिव पूछ रहा है, तो ये तो ट्रू हो ही नहीं सकता। अरे समझ पा रहे हो कि नहीं, समझ पा रहे हो ना? हाँ, तो फिर भी, फिर भी आपको निकाल के दिखाता बेटा। चलो ये शॉर्टकट है, हाँ, इसको लिख के रखने ल, लेना, कहीं भी लिख के रख लेना इसको कि if diagram is positive, if diagram is positive then, then conclusion, then conclu-, then negative conclusion always false, then negative conclusion, then negative conclusion are always false, are always false. मेरी बात समझ पे आ रही है क्या आपको? आ रही है? चलिए नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट लेते बेटा। हाँ आ जाइए बरा नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है? आ, देखिए इधर नेक्स्ट, चलिए। अरे सर इसी को तो आप बताइए पहले हमको, क्योंकि कई बच्चे होंगे जो बेसिक से भी चाह रहे होंगे सर इसको बेसिक से तो बता दो कि सर ये क्यों गलत हो रहा है करके। फिर भी देखो बताता हूं मैं। सम इंसेक्ट आर पेस्ट, मैंने शॉर्टकट तो बता दिया कि सर ये पॉजिटिव डायग्राम है, पॉजिटिव डायग्राम में अगर निगेटिव कंक्लूजन पूछा तो सर ये कंक्लूजन गलत हो जाएगा, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर बी गलत हो जाएगा। तो फिर भी बेसिक से बताता हूँ। सम इंसेक्ट आर पेस्ट, सम इंसेक्ट आर पेस्ट, ये हो जाएगा मेरा पेस्ट। उसके बाद ऑल पेस्ट आर बर्ड, सारा का सारा जो पेस्ट है ये किसके अंदर है बेटा? बर्ड के अंदर है। उसके बाद ऑल बर्ड आर एम्फीबियंस, सारा का सारा ये जो बर्ड है ये किसके अंदर है बेटा? एम्फीबियंस के अंदर है। सारा का सारा ये जो बर्ड है ये एम्फीबियंस के अंदर है। उसके बाद all bird are amphibians, then all amphibians are animal, all amphibians are animal, सारा का सारा ये जो एम्फीबियंस है ये किसके अंदर है? एनिमल के अंदर है, ये एनिमल के अंदर है। तो मुझे बताओ, यस, तो मुझे एक बात बताओ कि मुझे एक बात बताओ, आ, मुझे एक बात बताओ आप लोग, क्या ऑल एम्फीबियंस आर एनिमल, देखो बेटा, हाँ ऑल एम्फीबियंस, हाँ अभी देखो इसमें सर हमको ये डायग्राम तो निकाल लिया, तो हमको इसको ट्रू या फॉल्स करना था, तो बताओ पहला वाला ट्रू होगा क्या फॉल्स होगा? तो पहला देखते हैं, some insect are bird, some insect are bird, ये तो सही है सर, ये जो इंसेक्ट है ये बर्ड का सर्कल टच हो रहा था, ये तो सही है sir. Some animal are not bird, अरे भाई some animal are not bird, sir some animal तो बर्ड है, आप some animal are not bird पूछ रहे हो तो ये तो गलत हो गया। जैसे ही गलत हुआ इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी गया। समझ पा रहे हो? अगर ट्रू होगा, ये चारों कंक्लूजन ट्रू होने चाहिए, चारों कंक्लूजन ट्रू होने चाहिए, तभी ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। परंतु सर अगर एक भी गलत हो गया इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी गया। समझ पा रहे हो? होना चाहिए तो चारों कंक्लूजन ट्रू होने चाहिए इस स्टेटमेंट ऑप्शन नंबर बी से। एक भी गलत तो ऑप्शन नंबर बी खुद गलत। ठीक है, चलिए थर्ड पे आइए। अब बेटा मुझे बताइए third, third yes sir, third बताता हूं आपको मैं। चलिए देखिए ये भी गलत हो गया, नहीं ये तो सही हो गया था ना पहला, ये सर सही हो गया था पहला, हाँ ये सही था पहला हमारा, ठीक है ओके। ऑप्शन नंबर बी गलत हो गया था, आप सी चेक कर रहे हैं। तो सर जब अब मुझे देखो, देखो आंसर निकल गया मेरा, पहले ही अगर आंसर मिल गया और यहाँ नन ऑफ दिस का तो आंसर है नहीं, तो जैसे ही पहला मिल गया इसका मतलब option number A is the correct answer, ये तो मुझे पता चल गया। परंतु ये बाकी के भी तो चेक करो सर, क्यों चेक करना? अरे हाँ पेपर में हमको ऐसे ही करना है कि अगर हमको आंसर मिल गया तो आगे बढ़ना है, ये मैं समझ रहा हूँ, परंतु अभी तो हम सीखने के उद्देश्य से पढ़ रहे हैं ना, तो पहले ऑप्शन नंबर सी भी चेक करो कि सर ये गलत आना चाहिए, डी भी गलत आना चाहिए और ई भी गलत आना चाहिए, क्योंकि हमारा ऑप्शन नंबर ए सही है करके, तो गलत आना चाहिए तो चेक भी, तो हम देखते हैं कि गलत आना ही चाहिए हमारा, फिर तभी हमारा कंसेप्ट सही होगा। ओके अब मुझे बताओ बेटा, हाँ चलो मुझे बताओ, यस बी भी गलत है, सी देखते हैं, सम इंसेक्ट आर पेस्ट, Some insect are pest. तो अब मुझे बताओ, देखो यहाँ पे नो बर्ड इज एम्फीबियन दिया है, अब मैं इससे डायरेक्ट शॉर्टकट कैसे निकाल सकता हूँ सर? यहाँ दिया मुझे नो बर्ड इज एम्फीबियन और सारा सम ऑल और ऑल, तो ऑल पेस्ट आर बर्ड। और देखो यहाँ क्या दिया, some insect are bird, some animal are not bird, some animal are not bird, some no bird is amphibian. Okay चलो इसको देखते हैं, सी को देखते हैं। Some insect, all amphibians are animal, और no pest is amphibian, insect not amphibians, animal are not bird. ठीक है चलो बनाओ भरा इसका diagram. Some insect are pest, some insect, insect are pest, okay sir. उसके बाद ये पेस्ट हो गया। ऑल पेस्ट आर बर्ड, ये सारा का सारा पेस्ट किसके अंदर है बेटा? ये बर्ड के अंदर है। उसके बाद no bird is amphibian, no bird is amphibian, ठीक है सर, सही बात है आपकी। उसके बाद ऑल एम्फीबियन आर एनिमल, तो ऑल एम्फीबियन किसके अंदर आ जाएगा? एनिमल के अंदर आ जाएगा। समझ पा रहे हो? चलो अभी बताओ मुझे। अरे सर सिंपल है, देखो कैसे निगेटिव वाला रिलेशन पकड़ा, नो पेस्ट आर एम्फीबियंस बोलता है, नो पेस्ट आर एम्फीबियंस, तो ये भी सही होगा sir. Some animal are not bird, some animal are not bird, ये भी सही हो गया sir. Some insect are bird, some insect are bird, ये भी सही हो गया sir. Some insect are not amphibians, some insect are not amphibians, ये भी सही हो गया सर। तो यहाँ तो ऑप्शन नंबर ए भी सही हो रहा है और ऑप्शन नंबर सी भी सही हो रहा है। देखो यहाँ पे दो आंसर सही हो रहे हैं सर, सी भी सही हो रहा है, सम इंसेक्ट आर पेस्ट ये हो गया, ऑल पेस्ट आर बर्ड ये भी हो गया। देखिए सम इंसेक्ट आर बर्ड, ठीक है सर। आ, मुझे लग रहा है ए और सी दोनों आंसर है। Some animal are not bird, some animal, some animal are not bird, ये भी सही है सर। उसके बाद no pest are amphibians, no pest are amphibians, हाँ सर ये भी सही है सर। उसके बाद some insect are not amphibians, तो सम इंसेक्ट ये वाला जो इंसेक्ट है ये एम्फीबियंस नहीं, ये भी सही है सर। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी भी सही है। देखो बेटा यहाँ पे ए भी सही है और ऑप्शन नंबर सी भी सही है, ठीक है। चलो अब डी की तरफ बढ़ो, इसलिए मैं बोल रहा था चेक कर लो करके, है ना, क्योंकि यहाँ ऑप्शन मैंने दिए नहीं है, बाकी कौन से ऑप्शन ट्रू होगा कौन से ऑप्शन फॉल्स होगा करके, ठीक है। तो यहीं से आंसर निकालना है आपको। चलो उसके बाद मुझे बताओ, यस ये डायग्राम हो गया सर। नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग डी के तरफ। क्या डी सही होगा क्या बताओ बरा D. Some insect are pest, all pest are bird, some bird, all amphibians. Simple सी बात है सर, पॉजिटिव डायग्राम, सम का ऑल का, सम का ऑल का, निगेटिव सम नॉट का रिलेशन पूछा है, नो का रिलेशन पूछा है, तो कसम खा के गलत होगा। इसका मतलब डी तो आंसर आ ही नहीं सकता। सिंपल बात है ना, शॉर्टकट लगा दिया ना मैंने सीधा। यहाँ पे सम का रिलेशन है, यहाँ ऑल का, यहाँ सम का, यहाँ ऑल का, तो सर सम और ऑल में पॉजिटिव ही डायग्राम ट्रू, मतलब पॉजिटिव कंक्लूजन ही ट्रू हो सकते हैं। यहाँ तो सम नॉट का पूछ रहा है, यहाँ तो नो का पूछ रहा है भाई, इसका मतलब डायरेक्ट गलत है ये। फिर भी बेसिक से चलो, फिर भी सर बेसिक से बता देता हूँ, क्योंकि बेटा मेरे को सिखाना है आप लोगों को, और एक बार आप सीख गए तो सर आप कहीं भी शॉर्टकट अप्लाई कर पाएँगे, ठीक है। चलो, सम इंसेक्ट आर पेस्ट, ये देखो सम इंसेक्ट आर पेस्ट, उसके बाद some pest, all pest are bird, all pest are bird, then some bird are amphibians, some bird are amphibians, उसके बाद all amphibians are animal, all amphibians are animal, all amphibians are animal, ठीक है सर। तो बताइए मुझे, तो बताइए सर मुझे फिर, some insect are bird, some insect are bird, sir ये तो सही है पहला, ये पहला तो सही है सर, ठीक है, अगर पहला सही है तो बाकी भी सही होना चाहिए था। Some animal are not, sir यहाँ पॉजिटिव डायग्राम देखो, अब भी मैंने आपको बताया था positive diagram, negative conclusion, negative, जैसे यहाँ बोल रहा है सम एनिमल आर नॉट, ये नॉट लगा मतलब निगेटिव कंक्लूजन हो गया, तो पॉजिटिव डायग्राम निगेटिव कंक्लूजन, कसम खा के गलत, सीधा positive diagram negative conclusion, sir sir hundred percent conclusion गलत हो जाएगा, hundred percent negative conclusion, negative conclusion, negative conclusion क्या हो जाएगा सर, गलत हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। मेरी बात समझ में आया? गलत हो जाएगा। अरे हाँ या ना, समझ पा रहे हो क्या नहीं? पॉजिटिव डायग्राम निगेटिव कंक्लूजन, जैसे निगेटिव पॉजिटिव डायग्राम निकाला और निगेटिव कंक्लूजन पूछ रहे हो सर गलत, ठीक है, ये हमेशा शॉर्टकट याद रखना। ओके चलिए डी तो गलत हो गया, अब बढ़ते बेटा नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट में आ जाओ। अब सर ई चेक करना है, क्या पॉजिटिव डायग्राम? अरे सिंपल है सर, कैसे सर? अरे देखो ना, सम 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 सम, अरे जब सम का डायग्राम निकलेगा सारा का सारा, तो यहाँ तो नो का डायग्राम, ये नो का नो पेस्ट आर एम्फीबियंस, ये तो ट्रू हो ही नहीं सकता सर, मतलब ये तो गलत होने वाला है। और आपको जैसे ही पता चल गया कि ये जब ये सम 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 सम, अगर सम का डायग्राम है तो सर यहाँ पे नो का डायग्राम, ये नो का कंक्लूजन ट्रू हो ही नहीं सकता। जैसे ही ये गलत हुआ इसका मतलब ऑप्शन नंबर ई भी गलत हो गया। समझ पा रहे हो क्लास? उम्मीद करता हूं आपको हंड्रेड परसेंट समझा होगा क्लास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब मुझे बताइए बेटा कि अगर यहाँ पे आंसर कौन सा आएगा, ऐसा आएगा both A option and C option, ये ट्रू होगा, दोनों के दोनों ट्रू हो जाएगा, बोथ ए एंड सी दोनों के दोनों ट्रू हो जाएँगे। समझ पा रहे हो? चलिए नेक्स्ट कीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री कीजिए आप लोग। हाँ क्वेश्चन नंबर थ्री कीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री करो सर, जल्दी जल्दी करो सर। हाईलाइट भी करके बताओ क्या? <laughs> देखो अपने पास ऑप्शन बहुत सारे हैं यहाँ पे, लिखने का भी ऑप्शन है, हाईलाइट करने का भी ऑप्शन है, ठीक है, ऑप्शन बहुत सारे सर। हाँ कलर का ऑप्शन नहीं है सर, बहुत सारे है रे है। चलो चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताइए।
Some shoes are not blanket, तो सर ऑप्शन नंबर ए उठाइए। अब यहाँ पे देखो पहले ही हमने देखा कि नो है, तो नो है तो जो भी पॉजिटिव वाले होंगे, जो भी हमारे पॉजिटिव वाले होंगे उसको तो पहले काट दो, क्योंकि हमको नो आने वाला है यहाँ पे। तो some all all all, sir ये तो सम है, ऑल है, ऑल है, ऑल है, ये पॉजिटिव चीज है sir. Some shoes are sir sir सब पॉजिटिव है, और जैसे ही ये पॉजिटिव देखा और यहाँ पे देखो कंक्लूजन में निगेटिव, मतलब ये तो गलत होने वाला है, इसका मतलब ये गलत हो गया ऑप्शन। समझ पा रहे हो? ऐसा करना है। देखो इसको शॉर्टकट से करते हैं अभी। अब बताओ बेटा, ये वाला देखो ऑप्शन नंबर सी, बी में देखो नो है तो नो को बी को छोड़ दो, पहले सी को देखो, सम है यहाँ पे, या सम है, या ऑल है, या नो है, ये भी छोड़ दो। डी को देखो सम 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 सम, तो some shoe sock, some sock are towel, और some towel are sheet and some bed, bed sheet is blanket, ठीक है। तो सर यहाँ पे सब सब का रिलेशन है, मतलब ये डी भी गया, क्योंकि अगर सम सम का रिलेशन है सारे के सारे, तो यहाँ पे नो का रिलेशन ट्रू हो ही नहीं सकता, मतलब बी तो गलत हो, ये ऑप्शन देखिए यहाँ ये वाला जो है ना, ये, ये बी ऑप्शन गलत हो जाएगा ऊपर का, मतलब ये सेकंड नंबर का कंक्लूजन गलत हो जाएगा। तो डी भी गया, ए भी गया, डी भी गया। उसी तरीके से अब ये जो नो वाले ये चेक कर लो बस, ये नो वाले चेक कर लो। हाँ चलो नो वाले चेक करते हैं। पहला देखते हैं, some shoes are sock, socks, ठीक है, सम शूज आर सॉक्स, तो सर ये रहा सॉक्स। उसके बाद सम सॉक्स आर टॉवेल, ये रहा मेरा towel, some socks are towel के साथ। उसके बाद no towel are, are bedsheet, no towel is bedsheet, ये रहा मेरा बेडशीट, ओके सर। उसके बाद no bedsheet is blanket, no bedsheet, no bedsheet is blanket, ये रहा मेरा ब्लैंकेट। मेरी बात समझ पा रहे हो तुम लोग? हाँ अभी देखो, चलो मुझे बताओ कि सर डायग्राम तो ऐसा आया, तो सिंपल है, some shoes are not blanket, not blanket, बताओ कौन सा ट्रू कौन सा false. Some shoes are not blanket, some shoes are not blanket, sir ये तो दिया नहीं है, ये पहला ही गलत हो गया। समझ पा रहे हो? ये देखो ये ब्लैंकेट पहुंच गया यहाँ पे और मेरा ये शूज है यहाँ पे, तो सर शूज का ब्लैंकेट के साथ में सम नॉट का रिलेशन तो है ही नहीं sir. Some shoes are not blanket, यही गलत हो गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा था, वो बी था क्या? हाँ ये बी था सर, ये भी गलत हो गया। ए गलत, बी गलत और डी गलत। अब बचा सी और ई। चलो सी और ई भी चेक कर लेते हैं सर, सी और ई भी चेक कर लेते हैं। तो मुझे बताओ नो बेडशीट इज ब्लैंकेट बोला है और some shoes are bedsheet, some shoes are towel, some, आ देखो बेडशीट और blanket, some shoes are not blanket, bedsheet और ब्लैंकेट, देखो ये भी गलत होने वाला है। देखते बरा कि ये सही होगा, सी ऑप्शन का देखते हैं, सम शूज आर सॉक्स, ये शूज है और ये सॉक्स है, ठीक है। Some shoes are not blanket, some shoes are towel, some shoes are, ठीक है। चलो उसके बाद क्या बोलता है, some socks are towel, some socks are towel, then some towel are bedsheet, some towel are bedsheet, उसके बाद some bedsheet is blanket, some bedsheet is blanket, okay ठीक है सर। तो सम शूज, भाई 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 ये सी वाला निकाला, अरे सी वाला तो पहले गलत हो गया ना, सम सम ऑल और नहीं नो है यहाँ पे, यहाँ पे नो था, आपने क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे नो था तो इसको थोड़ा सा नो वाला बना दो, एक, एक डायग्राम नो वाला बनाओ क्लास। हाँ चलिए, सम शूज आर सॉक्स, हाँ उसके बाद सम सॉक्स आर टॉवेल, ठीक है, then all towel are bedsheet, all towel are bedsheet, चलो all towel are bedsheet, all towel are bedsheet, ये बेडशीट है। उसके बाद all towel are bedsheet, no bedsheet is blanket, no bedsheet is blanket, ठीक है सर कोई बात नहीं। Some shoes are not blanket, तो some shoes are not blanket, भैया ये तो दिखता ही नहीं ना, some shoes are not blanket ये तो दिखता ही नहीं, तो ये भी गलत, समझ पा रहे हो ना। तो अब ये चारों गलत हो गए। अब देखते हैं ऑप्शन नंबर हमारा पांचवा सही आना ही चाहिए सर, ऑप्शन नंबर ई सही आना ही चाहिए, ठीक है। आ, आ जाओ बेटा ऑप्शन नंबर इसमें, चलिए ऑप्शन नंबर ई में देखते हैं। Some shoes are socks, some shoes are sock, socks, उसके बाद all socks are towel, all socks are towel, then all socks are towel, then सामने बोला all towel are bedsheet, all towel are bedsheet, okay sir. और उसके बाद no bedsheet is blanket, no bedsheet is blanket. अरे समझ पा रहे हो क्या नहीं? नो बेडशीट इज ब्लैंकेट। तो देखो सिंपल है, पहला ट्रू हो जाना चाहिए बस सर, फिर सब ट्रू हो जाएँगे। Some shoes are not blanket, तो यस ये देखो ये जो शूज का हिस्सा है, जो ये बेडशीट है ना, बेडशीट, ये बेडशीट का सर्कल निगेटिव हो गया किसके साथ, ये ब्लैंकेट के साथ। तो सर जितना भी शूज का हिस्सा ये बेडशीट के अंदर जाएगा, जितना भी शूज का हिस्सा ये बेडशीट के अंदर जाएगा, और बेडशीट निगेटिव है, किससे बेडशीट निगेटिव है, ब्लैंकेट से निगेटिव है। इसका मतलब जितना भी शूज का, शूज का हिस्सा ये बेडशीट के अंदर गया तो कितना हिस्सा गया, थोड़ा सा, तो ये थोड़ा सा ही निगेटिव हो जाएगा, उसी को तो थोड़े से को सम बोलते हैं ना इंग्लिश में। तो some shoes are not blanket, तो ये तो पूछा है some shoes are not blanket, तो पहला तो ट्रू हो गया। No towel is blanket, no towel is blanket, yes sir. अगर ये बेड, ये जो बेड है, ये बेड अगर निगेटिव है पूरा का पूरा ब्लैंकेट के साथ, और बेड के अंदर क्या है, टॉवेल है सर, इसका मतलब टॉवेल भी निगेटिव हो जाएगा ब्लैंकेट के साथ, तो नो टॉवेल इज ब्लैंकेट, ये भी true. Some shoes are towel, some shoes are towel, हाँ सर ये देखिए ये शूज का सर्कल है, ये टॉवेल का सर्कल है, तो ये बराबर है सर। और सम शूज आर बेडशीट, हाँ सर सम शूज तो ये बेडशीट तो है सर, ये देखो ये बेडशीट है ना, ये बेडशीट का सर्कल आ गया ना, ये वाला, ये वाला जो बेडशीट का सर्कल है ये शूज के सर्कल के साथ टच हो रहा है, तो ये भी ट्रू है सर। समझ गए? Option number E is the correct answer.
उम्मीद करता हूं क्लास कि सब के सब आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। हाँ चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं class, question number four, question number four बनाइए आप लोग, बनाइए। अच्छा बनाइए ये तो जरा क्वेश्चन नंबर फोर बनाएंगे आप लोग, चलिए बनाइए। सबसे पहले देखना हमारा शॉर्टकट क्या था, हमारा शॉर्टकट क्या था कि पॉजिटिव डायग्राम, शॉर्टकट था पॉजिटिव डायग्राम अगर है मतलब ऑल सम इसके अगर हमारा डायग्राम बन रहा है तो सम नॉट और नो ये तो ट्रू हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो शॉर्टकट क्या है, पॉजिटिव डायग्राम, इसका मतलब, इसका मतलब है अगर ऑल और सम से अगर डायग्राम बन रहा है तो सर सम नॉट वाला भी गलत होगा, सम नॉट वाला भी गलत होगा और नो वाला भी गलत ही होगा। कंक्लूजन, हाँ ये जो कंक्लूजन रहते हैं सम नॉट वाले और नो वाले, ये दोनों के दोनों कंक्लूजन गलत होंगे, समझ गए। पूरा का पूरा अगर ऑल मतलब पॉजिटिव डायग्राम बन रहा है और निगेटिव कंक्लूजन है और निगेटिव कंक्लूजन पूछा जा रहा है तो सर वो निगेटिव कंक्लूजन हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट गलत होगा। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? गलत होगा, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट क्या बोलता है, हम्म, चलो तो ये मैंने शॉर्टकट बता दिया। उसके बाद और एक और शॉर्टकट लिख के रखो बेटा, इन ये सब शॉर्टकट अपने हैंड रिटर्न हैंड अपने हाथ से लिख के रखो तुम लोग। तुम्हारे पास अगर तुम्हारे नोट्स बने होंगे ना तो वो सबसे बेस्ट नोट होते हैं, अगर तुम्हारे नोट तुम, तुमने बना के रखे हो तो, ठीक है। चलिए हाँ दूसरा डायग्राम है अगर सम का, डायग्राम में है अगर सम का, सारे के सारे सम ही पूछे हुए हैं। डायग्राम है अगर सम का, सारे के सारे तुमको क्या पूछे हुए हैं, सम ही पूछे हुए हैं। तो डायग्राम अगर सम के हैं तो क्या करोगे तुम, अगर डायग्राम अगर सारे के सारे सम के हैं और रिलेशन तुमको पूछ रहा है काय का, ऑल का, रिलेशन तुमको पूछ रहा है सम नॉट का, तो सर ये खुद गलत हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि डायग्राम काय के बने हुए हैं, सम के बने हुए हैं। समझ पा रहे हो तुम लोग? मतलब अगर डायग्राम सम का बना हुआ है तो ऑल का रिलेशन हमेशा गलत होगा, सम नॉट का रिलेशन हमेशा गलत होगा, ठीक है। हाँ ऐसे बेटा शॉर्टकट होते हैं, यही हमारे शॉर्टकट है, यही हमारे शॉर्टकट है, ठीक है। चलो आ जाओ इधर। अब मुझे बताइए, चलिए सर इसको सॉल्व करके दिखाइए, क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करना है, ठीक है। हाँ अब क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व कर, पहले आप लोग करोगे क्या, चलो डायग्राम बना के देखो बरा, यस, बनाया आपने डायग्राम? क्या बनाया आपने? पहले ऑप्शन नंबर ए लिया, जैसे ही देखो यहाँ ऑल है, यहाँ सम है, ऑल है और यहाँ सम है, तो सर ऑल और सम में अगर, अगर आपका कंक्लूजन पॉजिटिव पूछा गया है, अब कंक्लूजन आपका पूरे कैसे है बेटा, पॉजिटिव कंक्लूजन है। अब निगेटिव डायग्राम होगा तो वहाँ पे भी ये गलत होने के चांसेस है। निगेटिव में देखो नो यहाँ पे दिया हुआ है। चलो तो सबसे पहले क्या करते हैं, नो को गलत करने की कोशिश करते हैं। अगर नो काइटर बलून है, नो काइटर बलून है तो ये तो गलत होने वाला है। सम एयर, देखो फिर भी देख लेता हूँ एक बार, some aeroplane, airplane are helicopter, ये हो गया मेरा हेलीकॉप्टर। उसके बाद ऑल हेलीकॉप्टर आर ग्लीडर्स, और helicopter are gliders, okay sir. Then some glider are kite, some glider are kite, some glider are kites, और उसके बाद no kite are balloon, no kite are balloon, balloon. मेरी बात समझ पा रहे हो क्या नहीं? ठीक है, नो काइट आर बलून, ठीक है सर। तो ये diagram, some balloon are airplane, ये देखो सम बलून बोला ना मैंने, ये बलून बोल रहा है और एयरप्लेन बोल रहा है, सम का रिलेशन है भाई, बलून यहाँ पे है और एरोप्लेन यहाँ पे है बेटा, एरोप्लेन और बलून के बीच में सम का रिलेशन नहीं है, तो ये पहले ही गलत हो गया, समझ पा रहे हो? ठीक है, अगर ये, ये वाला गलत हो गया, चौथा ये अगर गलत हुआ, इसका मतलब एक भी गलत हुआ तो ऑप्शन नंबर ही गलत हो जाएगा, तो ध्यान रखना तुम लोग। अब यहाँ पे क्या पूछा है हमको, यहाँ पे दिया हमको पॉजिटिव कंक्लूजन, यहाँ पे दिया हमको पॉजिटिव कंक्लूजन, तो ध्यान रहे अगर कहीं निगेटिव डायग्राम बन रहा है, अगर कहीं निगेटिव स्टेटमेंट है, निगेटिव स्टेटमेंट से डायग्राम बन रहा है, निगेटिव स्टेटमेंट से, निगेटिव स्टेटमेंट से डायग्राम बन रहा है, तो निगेटिव स्टेटमेंट से अगर डायग्राम बन रहा है तो उसी से क्या हो जाएगा, बन रहा है तो उसी से गलत हो जाता है ये। मतलब निगेटिव स्टेटमेंट से डायग्राम बन रहा है और यहाँ पॉजिटिव कंक्लूजन है तो एक ना एक गलत होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ निगेटिव है दिया है ना, इसलिए। समझ पा रहे हो कैसा? चलो ये भी शॉर्टकट है कि सर अगर निगेटिव स्टेटमेंट है और पॉजिटिव कंक्लूजन है तो वहाँ पे आपके चांसेस होते हैं 80 टू 90% चांसेस हो जाते हैं कि वो गलत होने वाला है करके, ठीक है, 10% ही चांसेस होते हैं कि वहाँ पे सही होगा करके कुछ। चलो नेक्स्ट, तो ये तो गलत हो गया सर। हाँ, उसके बाद सामने बी ऑप्शन देखते हैं हम लोग। बी ऑप्शन में भी एक आधा निगेटिव है कि वो बताओ मुझे। ये देखिए सम का डायग्राम, सम, ऑल और ऑल, सर ये संभावना है कि सही हो जाए करके, ठीक है। हाँ, सम एरोप्लेन आर हेलीकॉप्टर, उससे पहले नो वाले, नो वाले हैं क्या कोई और? नहीं, अब सम सम सम, तो देखो इधर पहले ऑप्शन नंबर ई को काट दो, ये देखो यहाँ पे सम है, यहाँ पे सम है, यहाँ पे सम है और यहाँ पे सम है। इसका मतलब अगर डायग्राम, अब भी मैंने बताया था ना शॉर्टकट, अगर डायग्राम किसका होगा बेटा, अगर डायग्राम सम का होगा, अगर डायग्राम सम का होगा तो सर ऑल के सारे कंक्लूजन, ऑल के सारे कंक्लूजन, सारे डेफिनेट वाले कंक्लूजन, सारे डेफिनाइट वाले कंक्लूजन गलत हो जाएँगे, सारे डेफिनाइट वाले कंक्लूजन गलत हो जाएँगे। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या आप लोग? सारे डेफिनाइट वाले कंक्लूजन गलत हो जाएँगे। यही तो शॉर्टकट है सर कि डायग्राम अगर सम का है, ये देखिए यहाँ पे भी सम है, यहाँ पे भी सम है, यहाँ पे भी सम है और यहाँ पे भी सम है, और पूछ क्या रहा है देखो ये ऑल, क्या पूछ रहा है ये ऑल पूछ रहा है, इसका मतलब ये तो गलत होगा, इसका मतलब एक भी अगर गलत हुआ तो ये ऑप्शन नंबर ही गलत हो जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या आप लोग? तो बस अभी अब बी सी और डी चेक करना है आपको, तो चलो बी सी डी चेक कर लेते हैं सर, आ जाओ B C D. Okay, some aeroplane are helicopter, some aeroplane are helicopter, aeroplane are helicopter, हाँ अभी some helicopter are glider, some helicopter are glider, okay sir, then all glider are kite, some helicopter are glider, उसके बाद all glider are kite, all glider are kite, all glider are kite, all kite are balloon, all kite are balloon, all kite are balloon. ठीक है सर, चलिए अब मुझे बताइए, हाँ बोल रहा है all helicopter are balloon, all helicopter are balloon, हम्म सही है sir. Some balloon are glider, some balloon are glider, ये भी सही है सर। ऑल हेलीकॉप्टर आर काइट, ये दोनों सही हो गए। हाँ ये देखो ये भी सही है पहला, ये दूसरा भी सही। All helicopter are kite, all helicopter, all helicopter are kite, ये भी सही है सर। और some balloon are aeroplane, some balloon are aeroplane, ये देखो बलून का जो सर्कल है ना ये वाला, ये एरोप्लेन के सर्कल के साथ टच है यहाँ पे, इसका मतलब ये सही है। तो सिंपल है कि सर आपका जो ये बी ऑप्शन है, आपका जो ये बी ऑप्शन है ये तो सही है सर, ठीक है। आपका जो ये बी ऑप्शन है सर ये तो सही है, तो अगर सही है बेटा, अगर सही है तो ठीक है, सही बात है तो ठीक है सर। उसके बाद सी देखो बरा, चलो बी तो सही आ गया, मतलब बी तो आंसर है सर। अब सी, चलिए सी देखते हैं, अभी सी देखते हैं हम लोग sir. C some aeroplane are helicopter, फिर से वही बात sir, some aeroplane are helicopter, हाँ फिर all helicopter, all helicopter are glider, all helicopter are glider, उसके बाद all glider are kite, all glider are kite, उसके बाद ऑल ग्लिडर आर काइट, उसके बाद सम काइट आर बलून और some kite are balloon, some kite are balloon. ठीक है सर, देखो अभी Some kite are balloon, some kite are balloon. चलो उसके बाद क्या बोलता है, सी हो गया, हाँ। तो ऑल हेलीकॉप्टर बलून, बताओ अभी ये चारों ट्रू होने चाहिए। तो all helicopter balloon, all helicopter balloon गया सर, ये हेलीकॉप्टर और ये बलून अलग अलग है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सम काइट और बलून हो गया इसलिए, ठीक है, इसलिए ऑल हेलीकॉप्टर और बलून तो नहीं है यहाँ पे, तो ये पहले ही गया, इसका मतलब ये ऑप्शन गया, सी ऑप्शन गया। बस अब डी चेक करना है। D some airplane are helicopter. देखो बेटा जो जो कटते थे वो मैंने पहले ही काट दिए, अब डी देख लेते हैं। डी में भी क्या ऑल काइट और बलून है, all kite are balloon, all helicopter और ग्लाइडर। देख।